नमस्ते दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपने चैनल fantasyduniya में। गाइस वीडियो होने वाला है बंदी अमर टाइगर्स वर्सेस स्पिनघर टाइगर्स के बीच जो खेला जाएगा मैच अशपगीजा टी ट्वेंटी लीग का। मेक श्योर करना वीडियो अंत तक देखो, because Sharfuddin ASHRAF जो सबका कैप्टन वाइस कैप्टन रहेगा, उनको लेके एक डिफरेंट कॉम्बिनेशन आप क्रिएट कर सकते हो। क्यों? Because एक लेफ्ट आर्म ऑफ स्पिनर अगर पावर प्ले में बॉलिंग कर रहा है एंड ओपोनेंट के पास बहुत सारे राइट हैंडेड बैट्समैन है जो टॉप ऑर्डर में है, तो क्या करना पड़ेगा? तो इस चीज़ के ऊपर हम लोग ज़्यादा जोर देंगे। तो मेक श्योर करना वीडियो अंत तक देखो। चैनल में नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दो, because इसके बाद जो हम लोग आप लोग को वीडियो मिलने वाला है शायद एक आधा घंटा बाद, वो होगा ये। इस मैच का भी हम लोग वीडियो बना रहे हैं एंड गाइस टीम भी आपको मिल जाएगा इसका कहाँ पे, टेलीग्राम चैनल में अपडेटेड इन्फॉर्मेशन के साथ। तो आप टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन हो सकते हो after subscribing YouTube channel. Subscribe कर देना यूट्यूब चैनल, फिर टेलीग्राम चैनल के लिए आप सर्च कर सकते हो fantasyduniya टेलीग्राम पे जाके, और डायरेक्ट लिंक मिलेगा कमेंट सेक्शन में। कहाँ? कमेंट सेक्शन में मिलेगा direct link and, uh, Telegram channel में मिल जाएगा गाइस, आप सर्च कर सकते हो fantasyduniya. तो हम लोग चलते हैं गाइस एनालिसिस सेक्शन में, जो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है गाइस, because सबका ऑलमोस्ट टीम सेम रहेगा, तो आप क्या चेंजेस कर सकते हो इसके ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इनके बारे में अगर आपको, अ, डिटेल्स में जानना है तो प्रीवियस वीडियोस देख सकते हो। फिलहाल रिसेंट मैचेस जहाँ पे गाइस, अ, ये फर्स्ट मैच था 142 फॉर 5, 143 4, जो लास्ट मैच आप अगर देखो तो लास्ट मैच ये खेल के आ रहा है गाइस बीडी जो विन किया, तो इसमें घानी 57, ज़ज़ई 38, इकराम खेल का 18, नसीर जमाल का 20 था, शरफुद्दीन ASHRAF 2 विकेट, वकर सलाम खेल का 1, वफादार मोहम्मद का 1। तो शरफुद्दीन ASHRAF जो 2 विकेट लिया ना पावर प्ले में, इन दो, दोनों ही गाइस एक राइट हैंडेड बैट्समैन था, तो ये एक देखने वाले चीज़ होगा। तो फिर बीडी, अ, यहाँ पे 134 रन चेस कर लिया था एक विकेट लूज करते हुए। इसमें घानी का 62, ज़ज़ई का 7, अफगान का 55, हमीद हसन एक विकेट, शरफुद्दीन ASHRAF फिर से 4, फिर एक, अ, मिराज ASHRAF, वाकर सलाम खेल का 3। गाइस यहाँ पे भी गाइस आप अगर रहमत शाह पकड़ो एंड टॉप ऑर्डर के प्लेयर पकड़ो, सभी राइट हैंडेड बैट्समैन थे जिनको शरफुद्दीन ASHRAF ने तंग किया था। एमए के खिलाफ उस्मान घनी गाइस, अ, 179 रन, ये 178 चेस किया था, 179 रन, एक रन हार गया था। यहाँ पे गाइस 2 विकेट मिला था सलाम खेल को, तो उसमें फर्स्ट विकेट था नजीब तराकाई, एक left handed right handed batsman, ठीक है, जो शुरू में इनको आउट किया था। तो उस्मान घानी 79 रन, HAZRAT ZAZAI 24, अफगान का 59, बॉलिंग से शरफुद्दीन ASHRAF का 2, वकर सलाम खेल का 2 एंड मोहम्मद इब्राहिम ये दूसरा वाला है, इनका एक विकेट था। तो अब आता है गाइस इंटरेस्टिंग सा बात, मैं अब अगर देखोगे एसटी के खिलाफ, एसटी जो लास्ट मैच खेल के आ रहा है, क्या क-, किया था गाइस एसटी ने गाइस अपने लास्ट मैच में 175 का टारगेट दिया था, जो 170 रन कर दिया था ओपोनेंट ने गाइस। तो इनका बॉलिंग बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है ऐसा हम लोग नहीं बोल पाएंगे। सुखरोडी जो राइट हैंडेड बैट्समैन 79 रन किया था ओपनिंग आते हुए, एम आलम जो राइट हैंडेड बैट्समैन 1 डाउन 52, फिर, अ, करीम सादिक 13, 18 वाहिदुल्ला शफक।
इस टीम का अगर आप देखोगे एसटी का, इनका मिडिल ऑर्डर थोड़ा नहीं, बहुत ज़्यादा वीक है। बॉलिंग देखो कंसिस्टेंटली कौन विकेट ले रहा है? आदिल विकेट ले रहा है। ज़मीर खान का एक मैच में एक विकेट था, फिर दो, जुबैद अकबरी फिर से दो, आलम का एक विकेट। तो फिर उसका आगे वाला मैच में सादिक थर्टी थ्री, तेईस जजाई, रहमानुल्लाह साग अठारह, आदिल यहाँ पे फिर से दो, काई समेत का एक, करीम सादिक का एक विकेट। फिर उसका आगे वाला मैच में गए जुबैद अकबरी का 51, ये फर्स्ट मैच 38 खान का, फिर वहीदुल्ला शफक बाईस, रहमानुल्लाह साहब 16, आदिल का था तीन, एक मेडन। तो ये देखने लायक चीज़, इसमें एटलीस्ट मेडन किया। सादिक फिर से यहाँ पे पाँच विकेट, आलम का एक विकेट, जहीद अकबर का फिर से एक, ज़मीर खान का एक विकेट। तो अगर आप अगर कंसिस्टेंटली अगर देखोगे कौन परफॉर्मेंस कर रहा है, उसमें सबसे ऊपर नाम आएगा गाइस ए आदिल का, फिर आता है गाइस करीम सादिक। तो ये दोनों एक अच्छे चॉइस ज़रूर से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चॉइस होने वाला है आपका टीम का। बट जो ए आदिल है राइट आर्म मीडियम है, ये अगर फर्स्ट इनिंग्स एसटी बॉलिंग करता है इस मैच में, अब तक बीडी ने चेस सभी मैचेस चेस किया, अगर बीडी का फर्स्ट बैटिंग होता है तब आदिल एक अच्छे चॉइस होंगे, अदरवाइज अपना ड्रॉप कर सकते हो। ये रिस्क हो जाएगा बट ले सकते हो आप, बिकॉज अगर देखोगे बीडी के टॉप ऑर्डर, मैं बोल रहा हूँ गाइस ज़ज़ाई के बारे में भी कि ये हर एक आप अगर सीज़न देखो एक बड़ा इनिंग्स खेलता है, तो एक बड़ा इनिंग शॉर्ट है अभी भी ज़ज़ाई अपने फॉर्म में आते हुए, तो ये शायद खेल जाए कल ही, बिकॉज ओपोनेंट के पास जो शुरू में बॉलिंग करेगा आदिल राइट आर्म मीडियम, फिर गाइस आएंगे कौन, जुबैद अकबरी, एक लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, शायद इनको बॉलिंग भी ना दिलाया जाए शुरू में। तो यहाँ पे थोड़ा मुझे लग रहा है कि आदिल आ, कल ज़ज़ाई फॉर्म में आते हुए, तो लास्ट मैच में थोड़ा सिग्नल दिया था, ट्वेंटी सिक्स बॉल में थर्टी एट किया था, तो आई थिंक ज़ज़ाई एक शॉट है बड़े नॉक से, तो आप जरूर इनको जीएल में खास करके कैप्टन वाइस कैप्टन रख सकते हो। वाकिर सलाम खेल अगर फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग करता है, must captain vice captain choice होगा जीएल में, मैं बता रहा हूँ, बिकॉज ये डेथ भी डालेंगे, ये एक चाइना मैन बॉलर डेथ डालेगा तो बहुत ज़्यादा रिस्क हो जाता है, विकेट ज़्यादा लेने के चांसेस निकल के आते हैं। BD bowling highly depends on किन के उस पर, एस अशरफ एंड वाकर सलाम खेल। अगर अशरफ शुरू में फ्लॉप हुआ जो चांस हल्का है, जुबैद अकबरी एक लेफ्ट लेफ्ट आर्म बैट्समैन है, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, but Waqar Salam Khel sorry Sharafuddin Ashraf left arm bowler है, तो शुरू में इनको तो तंग नहीं करना चाहिए, बट तंग किनको कर सकता है गाइस, टी सुखरोडी गाइस जो ओपनिंग करेंगे, जो लास्ट मैच अच्छा खेल के आ रहा है, सभी इनको शायद स्मॉल लीग में ले, तो आप इनको ना एक आधा टीम में जरूर ड्रॉप कर सकते हो। रीज़न एक ही है, अगर शरफुद्दीन अशरफ चला तो सुखरोडी को नहीं चलना चाहिए, अगर सुरखोडी चला तब ये मतलब नहीं बनता आप शरफुद्दीन अशरफ को कैप्टन वाइस कैप्टन रखो। तो यहाँ पे आपको डिसीजन लेना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा। मैं थोड़ा प्रेफर करूँगा शरफुद्दीन अशरफ एक ज़्यादा क्वालिटी प्लेयर है, जो लास्ट सीजन भी अच्छा था, इस सीजन भी अच्छे बॉलिंग कर रहे हैं, तो इनके साथ ज़्यादा आप भरोसा रख सकते हो, ना कि किसके ऊपर टी सुरखोडी जो शुरू में खेलेंगे। इवन एटलीस्ट एक किसी एक को जरूर ड्रॉप कर देना, दोनों जो इनका टॉप ऑर्डर में होगा, एक एम अजीब मोहम्मद आलम बोल के कुछ एक होगा प्रोबेबली जो एम आलम एंड दूसरा सुरखोडी, किसी एक को लेना। आई थिंक एम आलम जो वन डाउन आएगा मुझे जो थोड़ा ज़्यादा बेटर लग रहा है, बिकॉज शुरू में शरफुद्दीन अशरफ बॉलिंग करेगा इतना तो पक्का है। तो अगर S Ashraf took और took only right handed batsman जो ये इसको और ज़्यादा मेरे जो मैंने जो बात किया इसको प्रूफ कर देता है। बिकॉज़ आप अगर देखोगे अशरफ का जितना भी पावर प्ले में विकेट है सभी राइट हैंडेड बैट्समैन है। तो जो टी सुखरोडी जो भी है इनका नाम तो ये एक तामीम है, तामीम राइट हैंडेड बैट्समैन है तामीम। तो यहाँ पे थोड़ा दिक्कत होना चाहिए इनको एस अशरफ को खेलते हैं। अदरवाइज जैद अकबरी एक अच्छे captain vice captain choice differential because ये शुरू में अगर बॉलिंग करता है उस्मान घानी, हजरतुल्लाह ज़ाज़ई जरूर लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है, उस्मान घानी एक राइट हैंडेड बैट्समैन है, फिर असगर अफगान फिर से राइट हैंडेड बैट्समैन आने वाला है। तो आई थिंक ये एक अच्छे चॉइस होगा जैद अकबरी, इनको कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर रख सकते हो। अदरवाइज टीम सॉर्टेड है, सभी शायद सेम टीम के साथ जाएंगे, तो हम लोग DREAM11 टीम देख लेता है। तो अभी भी अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो जरूर से लाइक कर देना। मैं फिर से बता रहा हूँ, चैनल में नए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। तो ये रहा मेरा जो जनता भी सिलेक्ट किया, ये होना चाहिए कुछ ऐसा कि उसमें उस्मान घानी कैप्टन होगा। जनता इस आ, ऐसा ही कुछ टीम के साथ जाएगा। आप अगर स्मॉल लीग देखोगे वीसी रखेगा ये सादिक को भी गाइस आप लोग वीसी ट्राई कर सकते हो। जो जनता भी शायद इन तीनों के साथ जाएगा, प्रोबेबली उस्मान घानी, के सादिक एंड शरफुद्दीन अशरफ। जो बहुत ज़्यादा सेफ जाने का ट्राई करेगा वो शायद इन दोनों के साथ जाए, बट उस्मान घानी एक डिसेंट चॉइस। आप जीएल में क्या कर सकते हो, हजरतुल्लाह ज़ाज़ई को जरूर कैप्टन रख सकते हो। इवन स्मॉल लीग में एक डिसीजन आपको लेना है कि इनको लेना है कि नहीं, बिकॉज ये शुरू में अगर बॉलिंग करते हैं, अगर ये वीसी है आपका तो आप मान के चलते हो ये विकेट लेंगे। किनको विकेट लेंगे, एक ऑब्वियस सा बात है, एक राइट हैंडेड बैट्समैन को विकेट लेने के ज़्यादा चांसेस हो, तब शायद इनको आप ड्रॉप कर सकते हो। अगर रिस्क लेना है तो लेना अच्छे, बिकॉज ये लास्ट मैच अच्छा बैटिंग किया था तो सब इनको साथ जरूर जाएगा। डिफरेंशियल जैद अकबरी को जरूर आप ट्राई कर सकते हो as a captain vice captain, जो शुरू में बॉल बैटिंग करेंगे पावर प्ले में भी। तो एक और चॉइस क्या होगा गाइस आपके लिए, खास करके अगर फर्स्ट इनिंग्स बॉलिंग होता है तो हमीद हसन, इवन काइस अहमद को ड्रॉप करके किसको वफादार मोहम्मद को ट्राई कर सकते हो। तो मैं एक और टीम आपको दिखाता हूँ, इसमें मैंने थोड़ा चेंजेस किया, इसमें मैंने इनको ड्रॉप कर दिया, फिर एस अशरफ को रख दिया and captain vice captain Zazai थोड़ा रिस्क किया, उस्मान घानी वीसी, इवन आप शरफुद्दीन अशरफ को वीसी रख सकते हो, वफादार मोहम्मद को मैंने ट्राई कर लिया, फिर वाकर सलाम खेल। तो ये मेरा एक डिफरेंशियल चॉइस, मैं ये ऐसा मान के चल रहा हूँ गाइस कि इन लोग का फर्स्ट बैटिंग होगा, जहाँ पे ज़ाज़ई बड़ा करेंगे, उस्मान घानी बड़ा स्कोर करेगा, इब्राहिम जदरान इवन टू डाउन आके सपोर्ट देगा इन लोग को। फिर वफादार मोहम्मद एंड वकर सलाम खेल को ले लिया मैंने सेकंड इनिंग्स बॉलिंग के लिए, एस अशरफ एंड इब्राहिम जदरान शायद दो ओवर डाले। तो ये मेरा सेकंड टीम। तो मैं ज़्यादा प्रेफर करूँगा स्मॉल लीग खेलना। कुछ भी क्वेरीज है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। सॉरी मैंने गलत बोल दिया, ज़्यादा प्रेफर करूँगा ऑब्वियस सा बात है जीएल खेलना, बिकॉज ऐसे मैचेस जहाँ पे गाइस आप अगर थ्री फोर मेंबर्स के लीग खेलते हो थोड़ा रिस्की बन जाता है। अगर आप क्लोज टू जीएल टीम ना हुआ तो आपका टीम तो आप हार जाने के चांसेस है। अगर आपका क्लोज टू जीएल टीम हुआ तो बेटर होगा जीएल खेलना, तो इस ऐसे मैचेस जीएल जरूर खेल सकते हो। आई होप आप वीडियो पसंद किया तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना, चैनल में नहीं तो सब्सक्राइब कर देना एंड टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन हो जाना। Thank you guys.